नमस्कार बच्चों, मेरे YouTube channel Gyanvardhan by Rita Yadav में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे निबंध लेखन पर और हमारा आज का विषय है वर्षा ऋतु। किसी भी निबंध के प्रारंभ में अगर हम कोई उक्ति या कोई कोटेशन डालते हैं तो निबंध आकर्षक हो जाता है। तो इस निबंध के प्रारंभ में भी हमने यही उक्ति डाली है, नभ पर कितने बादल छाए, उमड़ घुमड़ कर घन लहराए, छिटक छिटक बूंदे बरसाए, यहाँ वहाँ हरियाली छा जाए, सबके मन को भाए। जब वर्षा ऋतु होती है तो नभ पर आसमान में चारों ओर बादल छा जाते हैं और उन बादलों से पानी बरसने लगता है और उन बारिश की बूंदों से चारों ओर हरियाली ही हरियाली हो जाती है। किसी भी निबंध के प्रारंभ में हमें सबसे पहले प्रस्तावना, उसके उपरांत विषय वस्तु और अंत में निष्कर्ष या उपसंहार लिखना होता है। तो निबंध का प्रारंभ हम प्रस्तावना से करते हैं। वर्षा ऋतु हमारे लिए ढेर सारी खुशियों की बौछार लेकर आती है। भारत में वर्षा ऋतु एक बेहद ही महत्वपूर्ण ऋतु है। वर्षा ऋतु आषाढ़, श्रावण तथा भादो मास में मुख्य रूप से होती है। भारत में वर्षा ऋतु जुलाई महीने में शुरू हो जाती है और सितंबर के आखिर तक रहती है। ये असहनीय गर्मी के बाद सभी के जीवन में उम्मीद और राहत की फुहार लेकर आती है। इंसानों के साथ ही पेड़, पौधे, पक्षी और जानवर सभी उत्सुकता के साथ इसका इंतजार करते हैं और इसके स्वागत के लिए ढेर सारी तैयारियां करते हैं। इस मौसम में सभी को राहत की सांस और सुकून मिलता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि गर्मी के बाद जब बारिश होती है तो वो हमारे लिए कितनी लाभदायक होती है और वो हम जो इतनी गर्मी चल रही होती है उसे समाप्त कर देती है। जीव जंतु, पशु पशु पक्षी सब इसका बेसब्री से इंतजार करते हैं। आकाश बहुत ही चमकदार, साफ और हल्के नीले रंग का दिखाई पड़ता है। कई बार तो सात रंगों वाला इंद्रधनुष भी दिखाई देता है। जब बारिश होती है तो आपने देखा होगा कि आकाश बिल्कुल नीला दिखता है, साफ हो जाता है, चमकदार हो जाता है और जब बारिश के बाद धूप निकलती है तो हमें इंद्रधनुष भी दिखाई देता है। आसमान में वो सात रंग बहुत ही आकर्षित होते हैं, आकर्षण देने वाले होते हैं। पूरा वातावरण सुंदर और आकर्षक दिखाई देता है। आकाश में सफेद, भूरा और गहरा गहरा काला बादल भ्रमण करता है। सभी पेड़ और पौधे नई हरी पत्तियों से भर जाते हैं तथा उद्यान और मैदान सुंदर दिखाई देने वाले हरे मखमल की घासों से ढक जाते हैं।
जल के सभी प्राकृतिक स्रोत जैसे नदियाँ, समुद्र, तालाब, गड्ढे आदि पानी से भर जाते हैं। जब बारिश होती है तो चारों ओर हरियाली छा जाती है और जो घास के मैदान होते हैं वो ऐसे लगते हैं जैसे कि उन पर कोई मखमल का कालीन बिछा दिया गया हो। और जितने भी प्राकृतिक स्रोत हैं, नदियाँ, समुद्र, तालाब, गड्ढे, ये सब पानी से भर जाते हैं। सड़कें और खेल का मैदान भी पानी से भर जाता है और मिट्टी कीचड़ युक्त हो जाती है। वर्षा ऋतु के ढेर सारे फायदे और नुकसान हैं। एक तरफ ये लोगों को गर्मी से राहत देती है तो दूसरी तरफ इसमें कई सारी संक्रामक बीमारियों के फैलने का डर बना रहता है। यह किसानों के लिए फसलों के लिहाज से बहुत फायदेमंद है, लेकिन यह कई सारी संक्रमित बीमारियों को भी फैलाती है। इससे शरीर की त्वचा को काफी असुविधा होती है। इसके कारण डायरिया, पेचिश, टाइफाइड और पाचन से संबंधित परेशानियां सामने आने लगती हैं। बारिश का मौसम जिस प्रकार लाभदायक है, उसी प्रकार ये कहीं ना कहीं हमें नुकसान भी पहुंचाता है, क्योंकि सड़क सड़क और मैदान, खेल के मैदान सब पानी से भर जाते हैं। जो सूखी मिट्टी है वो कीचड़ युक्त हो जाती है और लोगों को गर्मी से राहत तो मिलती है, लेकिन बारिश के कारण कई सारी बीमारियां जो हैं वो लोगों को होने लगती हैं। कई तरह के मच्छर पैदा हो जाते हैं जिससे कई बीमारियां उत्पन्न होती हैं। किसानों के लिए तो ये बहुत फायदेमंद है, लेकिन कहीं ना कहीं इससे कुछ असुविधाएं भी होती हैं। कई सारी बीमारियां जन्म लेती हैं। निबंध के अंत में हम निष्कर्ष लिखेंगे। तो ये इस निबंध का निष्कर्ष है। वर्षा ऋतु में जीव जंतु भी बढ़ने लगते हैं। यह हर एक के लिए शुभ मौसम होता है और सभी इसमें खुशी के साथ ढेर सारी मस्ती करते हैं। इस मौसम में हम सभी पके हुए आम का लुत्फ उठाते हैं। वर्षा से फसलों के लिए पानी मिलता है तथा सूखे हुए कुएं, तालाबों तथा नदियों को फिर से भरने का कार्य वर्षा के द्वारा ही किया किया जाता है। इसीलिए तो कहा जाता है कि जल ही जीवन है। तो वर्षा ऋतु है, जब वर्षा ऋतु होती है तो उसमें बहुत सारे जीव जंतु अपने आप ही पैदा होने लगते हैं। ये वर्षा कहीं ना कहीं कई लोगों के लिए बहुत ही शुभ मौसम होता है। अधिकतर किसान लोग जो होते हैं वो बेसब्री से बारिश का इंतजार करते हैं और बारिश के मौसम में होने वाले फलों का हम लुत्फ उठाते हैं। और पानी, पानी तो जीवन है, इसीलिए ही तो कहा गया है कि जल ही जीवन है।